मुझे पता है अभी जो इलेक्शन का ड्रामा चल रहा है उसमें आपको बहुत मजा आ रहा है, स्टॉक मार्केट में भी सीखने को बहुत मिल रहा है, आपका सारा फोकस वहीं पे लगा हुआ है। पर इसी के बीच में आपके सामने काफी अमेजिंग और इंटरेस्टिंग आईपीओ आ रहा है जिसमें सीखने के लिए और काफी कुछ ऐसा है जो आपको अट्रैक्ट कर देगा। चलिए डिस्कस करते हैं। कंपनी का नाम है क्रोनॉक्स लैब साइंस लिमिटेड। अगर हम कंपनी के सबसे पहले ग्रे मार्केट प्रीमियम को ही कवर कर ले, क्योंकि आप में से काफी लोगों का एक्साइटमेंट ग्रे मार्केट में क्या माहौल चल रहा है एज पर सोर्सेस उसे देख के लगता है, तो ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करी जाए तो आज के दिन आईपीओ का प्राइस है वन थर्टी सिक्स रुपीस और ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है बम्पर एट्टी टू रुपीस का, यानी कि सिक्सटी परसेंट के ऊपर का ग्रे मार्केट प्रीमियम में एक्सपेक्टेशन चल रही है लिस्टिंग के गेन की। यानी कि अगर आपको रिटेल कैटेगरी में एक लॉट का अलॉटमेंट मिल जाता है तो सात हजार रुपए के आसपास के प्रॉफिट होने के चांसेस है। और एचएनआई कैटेगरी चाहे वो स्मॉल हो या फिर बिग हो, रफली रफली ninety six thousand, ninety seven thousand rupees के प्रॉफिट आने की एक्सपेक्टेशंस बनी हुई है। अगर अभी तक आपका इस आईपीओ में इंटरेस्ट नहीं था बिकॉज इलेक्शन पे ध्यान चल रहा है, तो ये फिगर सुनने के बाद तो इंटरेस्ट आ ही गया होगा। कंपनी का डिस्कशन करें उससे पहले अगर अभी तक आपके पास या आपके किसी फैमिली मेंबर के पास डीमैट अकाउंट नहीं है, फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही अगर आप नया कुछ सीखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के पास में आपको ज्वाइन बटन भी मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हैं मेंबरशिप, काफी कुछ नया सीखने को मिल जाएगा। कंपनी की एकदम बेसिक में बात करें तो कंपनी मार्केटिंग करती है और मैन्युफैक्चर करती है high purity speciality fine chemicals में। आज के दिन कंपनी के पास 185 ऑलरेडी प्रोडक्ट्स अवेलेबल है, 122 नए प्रोडक्ट्स और लाइन में है जो आने वाले समय में आने वाले हैं। मतलब कंपनी अपना एक्सपेंशन जो अपना बेस है उसे अच्छी तरीके से बढ़ाती जा रही है। आईपीओ ओपन होगा थर्ड ऑफ जून को, यानी कि आज के दिन जहां पे काफी ड्रामा चल रहा है। क्लोज हो जाएगा फिफ्थ को, सिक्स्थ को यानी कि थर्सडे को अलॉटमेंट डिसाइड हो जाएगा, सेवेंथ को या तो आपको रिफंड मिल जाएगा अपना पैसा वापस या फिर शेयर्स क्रेडिट मिल जाएंगे, और लिस्टिंग की डेट है टेंथ ऑफ जून की। अगर हम आईपीओ के साइज की बात करें तो टोटल आईपीओ का साइज मात्र 130 करोड़ का है, मतलब काफी छोटे साइज का आईपीओ, और ये पूरा का पूरा ओएफएस होने वाला है जो इस आईपीओ का एक नेगेटिव पॉइंट हो जाता है। बीएसई एनएसई दोनों पे लिस्टिंग होगी। रिटेल कैटेगरी में 110 शेयर्स का एक लॉट होने वाला है, 14,960 रुपीस का एक लॉट हो जाएगा। एचएनआई स्मॉल कैटेगरी के लिए मिनिमम आपको अप्लाई करना पड़ेगा 14 लॉट्स के लिए, और एचएनआई बिग कैटेगरी के लिए आपको मिनिमम अप्लाई करना पड़ेगा 67 लॉट्स के लिए। क्योंकि इस आईपीओ का साइज काफी छोटा है, रिटेल कैटेगरी में जैसे ही 30,450 एप्लीकेशंस आ जाएगी, रिटेल कोटा एक बार ओवर सब्सक्राइब हो जाएगा। मतलब इस आईपीओ में रिटेल कोटा बहुत ज्यादा ओवर सब्सक्राइब होने की पॉसिबिलिटी हाई है। एचएनआई स्मॉल कैटेगरी में रफली 311 एप्लीकेशन आते ही एक टाइम ओवर सब्सक्राइब हो जाएगा, और एचएनआई बिग कैटेगरी में 621 एप्लीकेशन आते ही एक बार ओवर सब्सक्रिप्शन हो चुका होगा। इस आईपीओ में ऑब्वियसली एचएनआई बिग की कैटेगरी सबसे इंटरेस्टिंग और सबसे इंपॉर्टेंट रहेगी, पर क्योंकि ये इतना छोटे साइज का आईपीओ है और ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है बहुत ही अमेजिंग, अगर आप चाहते हैं कि इस आईपीओ में आपको अलॉटमेंट मिले, अपने हर एक फैमिली मेंबर के नाम पे आपके पास डीमैट होना चाहिए, वरना भूल जाइए, चांसेस आपके कम होंगे काफी। और डीमैट नहीं है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट हम चलते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल्स के ऊपर और वहां पे थोड़ा नजर डालने की कोशिश करते हैं। एसेट्स 37 करोड़ से 66 करोड़ पे पहुंच गए रफली ढाई तीन साल में, अच्छा फिगर है। रेवेन्यूज भी 63 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 97 करोड़ तक पहुंच गया था 2023 में, दो साल के अंदर, और अभी भी 9 महीने की प्रोग्रेस काफी अच्छी है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी कंपनी का ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ढाई साल में डबल के आसपास हो गया, जो इंटरेस्टिंग और अच्छा हो जाता है। रिटर्न ऑन इक्विटी 25% का है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 33% का, रिटर्न ऑन नेटवर्थ 25% का। देखिए, जब कोई छोटी कंपनी आईपीओ लेके आती है और लिस्ट होने की बात करती है ना, वहां पे आप एक्सपेक्ट करते हो कि return on equity, return on capital employed अच्छा होना ही चाहिए, वो फास्ट ग्रो होना चाहिए, वरना छोटी कंपनी में हमारा इंटरेस्ट ज्यादा रहता नहीं है। ईपीएस आईपीओ के बाद 5.56 का रहने वाला है और पी रेशियो 24.47 का हो जाएगा। इस कंप्लीट आईपीओ में आप बोलोगे अनंत नेगेटिव पॉइंट क्या है, तो नेगेटिव पॉइंट ये आता है कि आज के दिन कंपनी के पास रफली टोटल 592 कस्टमर्स है, मतलब एक अच्छा बास्केट का कस्टमर तो है, पर अगर आप टॉप 10 कस्टमर से कितना बिजनेस आता है इसे चेकआउट करेंगे तो 50% से ऊपर का कंसिस्टेंटली बिजनेस टॉप 10 कस्टमर से आता है। टॉप 20 से बात करेंगे तो 67% तक का भी बिजनेस आ जाता है। मतलब कस्टमर वाइज बहुत ज्यादा कंसंट्रेशन रिस्क है, जो इस कंप्लीट आईपीओ के लिए एक नेगेटिव पॉइंट हो जाता है। आपको मुझे बताना मेरे लिए काफी इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैंने आपको बता दिया है। अब हम फाइनली करते हैं इस कंप्लीट आईपीओ में जितनी भी कंपनीज है उनका पीयर कंपैरिजन और पीयर से कंपेयर करके देखते हैं कि कैसा आईपीओ ये लग रहा है। अगर आप पीयर्स की बात करेंगे तो सबसे पहला पीयर आता है तत्व चिंतन, जिसका पी रेशियो चल रहा है 57 का, टेनफेक जिसका पी रेशियो चल रहा है 39 का, न्यूजन केमिकल पी रेशियो चल रहा है 77 का, सिगाची पी रेशियो चल रहा है रफली 46 का, एंड डीएमसीसी जिसका पी रेशियो चल रहा है 100 के ऊपर का। और ये कंपनी आईपीओ आने के बाद ट्रेड करेगी 24 के पी पे, और अगर लिस्टिंग बम्पर हो जाती है, सपोज करते हैं 50% लिस्टिंग इनके साथ लिस्टिंग हो जाती है, तो वहां पे जाकर इसका पी रेशियो 40-45 के ऊपर चले जाएगा। मतलब कंक्लूजन ये बन रहा है कि सिर्फ अगर हम लिस्टिंग इनके पर्सपेक्टिव से देखें तो ये आईपीओ काफी इंटरेस्टिंग लग रहा है, पर क्या लिस्टिंग इनके बाद जब पी इसका काफी कॉम्पिटिटिव हो जाएगा अपने पीयर कंपैरिजन से, तब क्या जाके ये अच्छी रहेगी नहीं रहेगी, वो मैं डिसीजन आज के लेने की कोशिश नहीं करूंगा। मेरा सिर्फ लिस्टिंग इनके पर्सपेक्टिव में डिसीजन होता है। अब दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस आईपीओ के लिए जो आपको जानना जरूरी है। वीडियो अभी तक आप देख रहे हैं तो लाइक कर दीजिएगा, मुझे मोटिवेशन मिलता है। पहला पॉइंट देखिए, रिजल्ट की सारी वॉलेटिलिटी आपकी कल के दिन खत्म हो जाएगी, जो भी इलेक्शन के रिजल्ट की आनी है। तो मैं इस आईपीओ को मोस्टली फाइनल डे पे लगाऊंगा, और अगर इलेक्शन के रिजल्ट में कुछ बहुत ज्यादा अपसेटिंग या बहुत ज्यादा शॉकिंग नहीं हो गया, जो एग्जिट पोल में एक्सपेक्टेशन है उसी लाइन पे हुआ, चाहे मार्केट वॉलेटाइल हो जाए, ये आईपीओ मुझे को इंटरेस्टिंग लगेगा। तो मेरा डिसीजन बनेगा फाइनली फिफ्थ को, आईपीओ के लास्ट डे पे मैं अपना डिसीजन मानने वाला हूं, ताकि मेरे पास सारे पॉइंटर्स हो जाए, सारी क्लैरिटी हो जाए और इलेक्शन से रिलेटेड कंफ्यूजन ना रहे। पहला पॉइंट। सेकंड, मल्टीपल नाम से अप्लाई करने की मैं पर्सनली इसमें कोशिश करूंगा। और इस कंप्लीट आईपीओ में सबसे पॉजिटिव होने वाला है या सबसे अट्रैक्टिव होने वाला है एचएनआई बिग की कैटेगरी। ऑब्वियसली वहां पे फंड्स की ज्यादा रिक्वायरमेंट होती है, पर वही कैटेगरी आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी इस पर्टिकुलर आईपीओ में। बाय चांस अगर आपके पास पैसा नहीं और चाहते हो कि mutual funds के अगेंस्ट में आपको लीन मिल जाए, तो वोल्ट मनी का लिंक भी मैं आपकी रेफरेंस के लिए डिस्क्रिप्शन में सेकंड लिंक डाल दूंगा, आप उसको भी चेकआउट कर सकते हो, जहां पे जाके आप अपने mutual fund को एक दिन के लिए भी लीन कर पाएंगे। Happy learning and I will see you very soon. Important video screen पे चेकआउट कर लेना।